अप्रैल 6 को Rain Industries में काफ़ी तगड़ी गिरावट आई थी, बट अभी संभलने की कोशिश कर रहा है। क्यों है गिरा और क्या होंगे सपोर्ट लेवल, आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। देखिए, one of the unit in Vizag is shutting down. यहाँ पर अब जो कच्चा सामान है वो इतनी कम समय, इतने कम उपलब्ध है कि ऑपरेशन एफिशिएंसी ज़ीरो होती जा रही है। इसके चलते हुए इस शटडाउन के बाद 17% कैपेसिटी कम हो जाएगी। तो इन्होंने वाइजैग का प्लांट शटडाउन करने का डिसीजन लिया है बिकॉज यहाँ रॉ मटेरियल इतने अच्छे लेवल पर नहीं मिल रहा है। इसका इंपैक्ट एकदम नीजक रिएक्शन होना था जैसा उम्मीद थी और वैसा ही हुआ। वॉल्यूम के साथ आज गिरावट आई है। देखिए पहले दो मिनट के अंदर देखिए इसने करीब 5 लाख शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं और फिर बाद में कंटिन्यूसली 2-2 लाख 3-3 लाख शेयर हैंड एक्सचेंज होते रहे। एक बार स्टेबल हुआ 196 के आसपास तो 199 के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। 2.4% के आसपास गिरावट आई है। 25 लाख शेयर ऑलरेडी हैंड एक्सचेंज हो चुके हैं। मार्केट भी थोड़ा डाउन है। यहां से अगर हम बात करें, इसने कंटिन्यूअसली एक अच्छा चैनल बनाया है ऊपर जाते हुए। तो देखिए ये लो लेवल बना था यहाँ पर 165 से और 165 से 190, 210 तक का इसने अच्छा चैनल बनाया है। अब इसके बाद में ये जो लेवल गिरावट आई है ये एक इंडिकेशन है कि चैनल को ब्रेक डाउन कर दिया है इसने। अगर बंद होते होते इसके नीचे बंद होता है तो जो सपोर्ट, सबसे पहला सपोर्ट आएगा इसका वापस आते हुए अब 180 के आसपास आएगा। थोड़ा संभल के काम कीजिएगा इस stock में, मार्केट थोड़ा ओवरहीट है तो हो सकता है ये नीचे गिरे। कोविड के इंपैक्ट के बाद देखिए छियालीस रुपये का शेयर ढाई सौ रुपये तक चला गया, तो 5 गुना रिटर्न दिया है। बहुत अच्छा stock है ओवरऑल लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। बुलिंजर बैंड के बेसिस पर अपर हिस्से में बैंड में नीचे की तरफ आएगा तो 191 का पहला सपोर्ट, अदरवाइज अगर ये टूटता है तो 172 का सपोर्ट बन पाएगा। सुपर ट्रेंड ने इसको रेजिस्टेंस बताया था 208 और दो बार ये रेजिस्टेंस इसने टच किया है। देखिए एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, दोनों बार उससे नीचे गिरा है। अब उम्मीद लगाई जाएगी 170 180 के बीच में यहाँ पर कुछ सपोर्ट मिलेगा इसको, तो थोड़ा नीचे की तरफ को प्रेशर रहने की उम्मीद है इस stock में एज पर टेक्निकल व्यू। चाहे तो हमारे साथ एडवांस लेवल के पेड मेंबर बन सकते हैं। Please consult your financial adviser.